आज हम जानेंगे स्थानांग सूत्र आगम के अनुसार कौन से कर्मों को करने से या कौन से कार्यों को करने से व्यक्ति किन किन योनियों में जाएगा, उसके बारे में थोड़ा विस्तार से जानेंगे। जीव अपने कृत कर्मों का फल भोगने के लिए चार गतियों में जन्म लेता है और उस उस गति की आयु प्राप्त करता है। प्रत्येक गति की प्राप्ति के भिन्न भिन्न कारण है, अर्थात भिन्न भिन्न कर्म है। कर्म बल और कर्म प्रेरणा ही जीव को चार गतियों में जाने के लिए बाध्य करती है, परंतु ये जीव का अनादि स्वभाव है कि वो शुभ कर्मों की ओर शीघ्रता से नहीं जा पाता, परंतु बुराइयों की ओर वह उसी शीघ्रता से जाता है जिस शीघ्रता से लोहकण चुंबक की ओर भागता है। इसलिए सर्वप्रथम उन अशुभ कर्मों को बताया गया है जो नरक गति में कारण माने गए हैं। पहला कारण है महाआरंभ। जीवन व्यवहार के ऐसे साधनों को महाआरंभ कहा जाता है जिन साधनों के मूल में हिंसा कर्म की अधिकता होती है। जो कर्म जितना हिंसा प्रधान है वो जीव का उतना ही अधिक पतन करता है और जीव को नीचे नीचे के नरकों में जाने को बाध्य करता है। जीवन साधन दो प्रकार के हैं, एक वे जिनमें हिंसा की जाती है और दूसरे वे जिनमें हिंसा हो जाती है। जिनमें हिंसा की जाती है ऐसे ही कर्म महाआरंभ कहलाते हैं और ये महाआरंभात्मक कर्म जीव को नरक में जाने को बाध्य करते हैं। दूसरा कारण है महापरिग्रह। परिग्रह का अर्थ है भौतिक पदार्थों का संचय। भौतिक पदार्थों को सर्वथा छोड़ा नहीं जा सकता, क्योंकि जड़ पौद्गलिक शरीर की संसार यात्रा के योग्य रखने के लिए उन भौतिक पदार्थों का संचय आवश्यक होता है। जीवन व्यवहार इन्हीं पदार्थों पर ही निर्भर करता है। लोक व्यवहार के मूल में भी ये पदार्थ ही तो है, परंतु संचय बुरा नहीं, संचित पदार्थों के प्रति अत्यधिक आसक्ति और उन्हें अधिकाधिक प्राप्त करने की लालसा बुरी मानी गई है, क्योंकि आसक्ति और लालसा के बढ़ते ही मनुष्य भक्ष्य अभक्ष्य, गम्य अगम्य, हेय उपादेय के विवेक को खो देता है और ऐसी विवेकहीन दशा में जीव नरकगामी बनता है। तीसरा कारण है पंचेंद्रिय वध। यद्यपि एक इंद्रिय, द्विइंद्रिय, तीन इंद्रिय, चार इंद्रिय और पंचेंद्रिय आदि सभी जीवों का वध निंद्य है, पाप है और नरक गति का कारण है, फिर भी शास्त्रकार ने केवल पंचेंद्रिय वध को ही नरक का द्वार बतलाया है। वो इसलिए कि पंचेंद्रिय जीवों को मनुष्य मारते हैं, उनका शिकार करते हैं, स्वपोषण के लिए उनके मांस का आहार करते हैं, इसलिए उन्हें मारा जाता है और उसके पीछे मारने की भावना होती है। अन्य जीव चलते फिरते भी मर जाते हैं, परंतु उसमें उनको मारने की भावना नहीं होती, इसलिए भावना विहीन मारण क्रिया को नरक का कारण नहीं बताया गया है। नरक का कारण है पंचेंद्रिय जीवों का शिकार, उनका वध करके उनके मांस से पेट भरना यानी उदर पोषण करना, अपने स्वार्थों की पूर्ति के लिए देव आदि के नाम पर उनका बलिदान करना, उनके मांस का व्यापार करना इत्यादि। चौथा कारण है मांसाहार या कुनिमा आहार, कुनिमाहार। चौथा कारण है मांसाहार या कुनिमाहार। कुनिम शब्द का अर्थ है मृत प्राणी का शरीर। कुछ ऐसे बुद्धिवादी लोग भी हैं जिनका तर्क ये कहता है कि प्राणियों को मारना पाप है, परंतु मरे हुए या अन्य द्वारा मारे हुए या यूँ कहे कि बाजार में बिकते हुए मांस का भक्षण करने से कोई हिंसा नहीं होती, इसलिए ऐसा मांस खाना निषिद्ध नहीं है। तो शास्त्रकार ऐसे ही तर्क का उत्तर देते हुए कहते हैं कि शव का भक्षण भी नरक गति का कारण है। पशु स्वयं मरा हो या मारा गया हो, दोनों दशाओं में उसका मृत शरीर कुनीम है और कुनीम भक्षण भी नरक गति का कारण है। शरीर शास्त्र का ये नियम है कि मृत शरीर में शीघ्र ही अनेक प्रकार के कीटाणु उत्पन्न हो जाते हैं। शव भक्षण शव का भक्षण ही नहीं है, उसके साथ अनंत जीवों का भी भक्षण है। ये भक्षण शरीर में अनेक रोग उत्पन्न कर देता है। मनुष्य को क्रोधी, चिड़चिड़ा, असहन असहनशील और क्रूर बना देता है और क्रूर क्रोधियों और असहनशीलों का जीवन हिंसामय बन जाता है। हिंसामय जीवन नरक गति का ही कारण बन जाता है। अब जानते हैं तिर्यंच आयु बंध के कारणों के बारे में। तो एकेंद्रिय जीवों से लेकर पंचेंद्रिय जीवों तक सभी जातियां तिर्यंच में पाई जाती है। उनमें से किसी भी जाति की आयु का बंध करना तिर्यंच आयु बंध कहलाता है। वो भी चार कारणों से बांधी जाती है। पहली है माया। इसका अर्थ होता है कपट करना। मन की कुटिलता से, वाणी की कुटिलता से और व्यवहार की कुटिलता से जीव तिर्यंच की आयु का बंध करता है, अर्थात उन योनियों में जन्म लेता है। दूसरा कारण है निकृति मता, यानी एक कपट को छुपाने के लिए दूसरा कपट करना, दूसरे को ठगने के लिए धर्म का रूप धारण करना, दूसरों को अपने कपट जाल में फंसाने के लिए तरह तरह के प्रयोग करना आदि निकृतिमता के ही रूप है। ये निकृतिमता भी तिर्यंच गति में जन्म लेने का कारण है। तीसरा कारण है अलोक अलीक वचन। अलीक शब्द का अर्थ है असत्य, यानी असत्य बोलने से भी जीव तिर्यंच योनियों में जन्म लेता है। चौथा कारण है कूट तोल कूट माप। इस शब्द का अर्थ है कम तोलना और कम मापना। कम तोल और कम माप खरीदार से धोखा है, सामाजिक और राष्ट्रीय छल है। इसे राष्ट्रीयता की दृष्टि से भी घोर अपराध माना गया है। अपराध ही पाप है और पाप ही प्राणी को नाना योनियों में जन्म देने का कारण है। इसलिए शास्त्रकार कम तोलने वाले और कम मापने वाले की गति के रूप में उसका तिर्यंच योनियों में जन्म लेना मानते हैं। अब जानते हैं मनुष्य आयु बंध के चार कारण। प्रश्न होता है कि ये दुर्लभ मनुष्य जन्म किन कर्मों के कारण जीव को प्राप्त हो सकता है, तो ये बताते हुए शास्त्रकार चार कारण बताते हैं। पहला है प्रकृति भद्रता, यानी जो स्वभाव से ही भद्र और सुकोमल हृदय वाला है। दूसरा है प्रकृति विनीतता, यानी जो स्वभाव से ही विनीत और विनम्र है। तीसरा है सानुक्रोशता, यानी जो दयालु स्वभाव और करुणाशील है। चौथा कारण है अमत्सरता, यानी जो दूसरों के गुणों में अनुराग रखते हुए ईर्ष्यालु नहीं है। तो इन चार सद्गुणों को जीवन में लाने से जीव मनुष्य की आयु का बंध करता है। इन गुणों का सद्भाव यदि अंश मात्र में हो तो जीव साधारण मनुष्य के रूप में पैदा होता है। यदि उन गुणों का सद्भाव उत्कृष्ट मात्रा में हो तो वो उत्तम पुरुष के रूप में पैदा होता है। अब जानते हैं देव आयु बंध के चार कारण। देव जाति भी एक स्वतंत्र जाति है जो कि अपने आप में अनुपम है। स्वर्गलोक में पुण्य के अनुसार सुख भोगने वाले अद्भुत शक्ति संपन्न वैक्रिय शरीरी देव कहलाते हैं। देवगति के योग्य आयुबंध का चार कारण माना गया है।
पहला है सराग संयम, यानी कषाय सहित चरित्र के पालने का अंतिम परिणाम स्वर्ग है। दूसरा कारण है संयमा संयम, यानी श्रावक वृत्ति और गृहस्थ जीवन से भी स्वर्ग की प्राप्ति होती है। बाल तप कर्म, यानी अज्ञान पूर्वक तप करने से भी जीव देव आयु का बंध करता है। चौथा कारण है अकाम निर्जरा, यानी अन इच्छा से, बिना इच्छा के ब्रह्मचर्य, तप और सहनशीलता का होना, बिना इच्छा के भूख, प्यास, कष्ट आदि का सहन करना अकाम निर्जरा है। जीव जब कभी देव आयुष्य का बंध करता है तो इन चार कारणों में से किसी एक कारण के होने पर ही करता है। तो ये थे चार योनियों में जाने के मुख्य मुख्य कारण। आज का प्रश्न है कि देवताओं के जन्म को क्या कहते हैं और देवताओं का जन्म कैसे होता है या कहाँ पर होता है, कमेंट में बताएं। वीडियो पसंद आया तो लाइक, शेयर, सब्सक्राइब करें।